मेरा नाम श्रावनी विक्रम राथोड हमारे भाव शिल्पा क्रियेशन में आपका स्वागत है आज हम धर के चुजों से राखी बनाना सिखेंगे सो लेट्स स्टार्ट राखी के लिए हमें चाहिए ग्लू, मोती, सीधर और रिबिन हमें रिबिन का फ्लावर बनाना है इससे हम रिबिन को सेम साइड चार तुकडों में कट करेंगे हम ग्लू की हेल्प से रिबिन को इस तरह जॉइन करेंगे हम अब ग्लू की हेल्प से इसे एक के ऊपर एक चिपकाएंगे हम इसे प्लू करेंगे और स्टिक करेंगे देखो हमारी सुन्दर राखी तयार है इसे राखी बनाने के लिए चाहिए ग्लू कॉटन थ्रेड ड्रॉइन पेपर फोम शीट फ्लॉवर बनाने के लिए हमें थ्रेड को पेपर के ऊपर गोल गोल भूमाना है मैं अब थ्रेड को कट करके एक साइड से पैक कर लूँगी अब हम फोम शीट के बैक साइड में ग्लू लगाएंगे यह जो बनाया है तसर वो हम इस पर स्टिक को यह मैंने तयार कर लिया अब इसको ब्रश के हेल्प से स्ट्रेड कर ले मैंने इसे ब्रशीन करके सर्कल शेप में कट लिए अब इस राखी को हम इस पेपर पर स्टिक करेंगे इस राखी के लिए हमें चाहिए एक्लेरिक कलर यरबर्ड फोर्म शेट मोती सीजर और ग्लू हमने यह कलर्ड थोड़ा पानी डाल के तयार कर लिया है अब हम यरबर्ड इस कलर में डिप करेंगे और इसे सुपने के लिए रख देंगे हमने यह सीजर के हेल्प से कट कर लिए अब इस पर मोती चिपकाएंगे इस तरह हमें सारे यरबर्ड स्टिक करने हैं हमने यरबर्ड ग्लिटर शीट प्ले चिपकाया और उसके उपर फ्लावर चिपकाया हमारी राख देंगे राखी के लिए हमें चाहिए सीजर, उलन ट्रेड, नेट का कपडा, स्टाफलर, फ्लावर, मोती और ग्लू अब हम नेट के कपडे का बो बना लेंगे हमने बो बना लिया और उसे बीच में स्टापल अब हम इस फ्लावर को इस पर स्टिक करेंगे हमने ये राखी ठेड़ पर स्टिक करेंगे हमने इस फ्लावर में मोती प्रियो दिये और फ्लास में नॉट लगा दी क्योंकि मोती बहार ना आए सारी राखी तो हो गई बस एक स्पेशल राखी बाखी है वो है चोकलेट की राखी ये तबर राखी के लिए चाहिए मारी गोल्ड बिस्कीट काजू चोकलेट वेपर स्टिक मेल्ड चोकलेट मेल्ड चोकलेट के हेप से हम बिस्कीट स्टिक करेंगे अब इस बिस्कीट पर हम चोकलेट स्टिक करेंगे अब इस चोकलेट पर काजू स्टिक करेंगे अब हमारी गी तबर राखी तयार है अगर एसी अच्छे अच्छे वीडियोस चाहिए हमारा चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकोन जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहे सत्सक्राइब कीजिए झाल झाल